इस परकार से सलोचना अपनी साथ से रो रो कर कहती रहती है कि माता जी मैं तो ये साफ साफ कहूंगी कि मेरे विध्वा होने में लक्षमन का कुछ भी दोस नहीं है सारा दोस तो मेरे ससुर जी का है युद्ध में तो मरना मारना होता ही है हर योधा एक दूसरे को मार कर अपना करता उपालन करता है लक्षमन ने भी वही किया है लेकिन यदि मेरे ससुर जी बन से जाकर सीता का हरन करके ना लाते तो आज ये नोबत क्यों आती और क्यों मैं विध्वा होती इस परकार से अपने सिर में दोनों हातों से पीट पीट कर दहार देती हुई रोरो कर सलोचना अपनी सास से क्या कहती है सास में तो सुसरे ने लुटवाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का सास में तो सुसरे ने लुटवाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का बन में गया सी याहर लाया नाहक सोता शेर जगाया नाहक सोतारी शेर जगाया रामचंद्र से बैर बना दिया पुटम नाश करवाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का सास में सुसरे ने लुटवाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का विश की बेल बोदाई गहरी सोता नाग जगादिया जहरी सोता नाग जगादिया जहरी बन बैठा वो मेरा बैरी बन बैठा वो मेरा बैरी में हर क्या रांड बठाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का सास में सुसरे ने लुटवाई कि पुछ दोश नहीं लक्ष मन का कि आर क्या थे लुटवाई ऐसे रोऊ जैसे गया मेरी सुरपुर पहुची छैया मेरी सुरपुर पहुची छैया ना कोई मेरा दीर बंधया मैं जग से करूँ जुदाई मैं सुसरने लुटवाई कुछ दोश नहीं लक्ष मन का बंधया मेरी सुर्पुर जैया मेरी सुर्पुर जग से करूँ आम बंधया हुआ हुआ